नमस्ते और आपका स्वागत है एक और twin flame energy check in में और मैं यहाँ पे current feeling चेक करके देती हूँ आप लोगों को। ट्विन फ्लेम एनर्जी ही मैं चेक करती हूँ। तो अगर आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं तो ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट हो सकती है। ध्यान रहे आपको जर्नल और कलेक्टिव रीडिंग है। और इस इंसान के जीवन में क्या चल रहा है ये आप बहुत से लोग जानना चाहते हैं, लेकिन सही जानकारी नहीं मिलती आप लोगों को। अगर मैं कहूँ इसके जीवन में ये चल रहा है तो उसको आप क्लेम करने के लिए आपको भगवान पे पहले भरोसा रख के विश्वास करना पड़ेगा कि इसके जीवन में ये चल रहा है तो आपको देखने को भी मिलेगा कि उसके जीवन में यही सब कुछ हो रहा है करंट में। तो शुरू करते हैं रीडिंग। आपकी एनर्जी बॉटम की एनर्जी पे निकल के आई है, जो कि बहुत ही गज़ब की चल रही है इस वक्त। और इस divine masculine के जीवन में क्या चल रहा है, ये इंसान अभी भी जो है इस तरह से अपने आप को लोगों के सामने रख पेश कर रहा है इस तरह से कि ये कोई रिलेशनशिप में नहीं है, बड़ा साफ़ सुथरा बनना चाहता है ये लोगों के सामने पेश आ रहा है इस कदर की, या पेश आ रही है। अगर आप मेल हैं तब भी ये इंसान आपकी जो पार्टनर है, ठीक है ना, वो भी इसी तरह पेश आ रही है कि बहुत साफ़ सुथरी है, कोई कमी नहीं है उसके अंदर और वो इन चीज़ों से बहुत दूर रहती है। और ये विश्वास दिला रहा है वो अपने फैमिली वालों को, अपने दोस्तों को, अपने घर में कि वो बहुत अलग है, इन चीज़ों से वो बुरा इंसान नहीं है। ठीक है, बुरा तो ये नहीं है, इससे जो यूनिवर्स करवा रहा है वही ये करता जा रहा है, लेकिन इसको इस बात का पता नहीं है। कुछ यूनिवर्स करवा रहा है, कुछ ही अपने कर्म अपने आप जो है इकट्ठे कर लेता है। और ये इसके जीवन में चल रहा है और ये वहाँ पे थर्ड पार्टी जो है वहाँ पे भी ये इंसान धोखा दे रहा है या दे रही है। इसका जो करंट पार्टनर है उसको भी ये धोखा दे रहा है इस वक्त, क्योंकि ये किसी और इंसान से मिलता जुलता है और ये अपने घर वालों को बता नहीं रहा है। और ये बात जो है इसके घर वाले कहीं ना कहीं जानते हैं और आपस में उनमें मतभेद, उधेड़ बुन चल रही है, इसको लेके कलेश चल रहे हैं काफ़ी ज़्यादा जो है इनके घर की एनर्जी है। घर में सब एक दूसरे को बातों के जो द्वारा गिराते हैं और एक दूसरे को जो है बातों के द्वारा बहुत चोट पहुंचाई जाती है। नौबत यहाँ पे मार पिटाई को लेके भी कई बार इनके घर वालों में जो है हो जाती है।
इसको भगवान जिस दिशा में ले जाना चाहते हैं, ये उस दिशा में जाना नहीं चाहता, ठीक है। और आपका यहाँ पे जो अंदर के जो कर्म हैं, सभी के लिए नहीं है ये, जो भी कर्म आपने किए हैं उनका रिज़ल्ट आपको मिल चुका है। आपके अंदर की काफ़ी जो गंदगी थी पास्ट लाइफ से जुड़ी हुई, पिछले जन्मों के कर्मा जो जुड़े हुए थे, वे सारे यहाँ पे क्लियर होते हुए नज़र आ रहे हैं बहुत से लोगों के लिए। एकदम खालीपन वाली एनर्जी आपके दिमाग में, एक अंदर दिल के अंदर खालीपन होता है तो इंसान जी नहीं सकता, उसको कोई ना कोई चाहिए। जब दिमाग के अंदर खालीपन होता है तो इंसान को शांति का अनुभव होता है, शांति जिसको कहते हैं, वो शांति काफ़ी सारी डिवाइन फेमिनाइन इस वक्त फील कर रही हैं। उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता लोग क्या कहेंगे, उनको फ़र्क नहीं पड़ता उनके फ्रेंड कैसे हैं, उनको फ़र्क नहीं पड़ता उन्होंने उन्हों के साथ क्या-क्या किया है सबने, उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता डिवाइन फेमिनाइन को। अब वो वैसे चलना चाहती हैं जैसा भगवान चला रहे हैं उनको, और वो उनके आसपास के जो लोग हैं उनके बीच में उनकी अपनी अहमियत क्या है वो डिवाइन फेमिनाइन समझ चुकी हैं और इस पे वो चल भी रही हैं दृढ़ता के साथ और अपनी रिस्पेक्ट वो खुद कर रही हैं इस वक्त। और जब वो ऐसे चल रही हैं तो उनके साथ एक टीम है जो चलना चाहती है आगे। आगे बहुत से लोग आपके साथ जुड़ना चाहते हैं। बस अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट आप खुद कीजिए। मैं एक वो बताती हूँ आपको एग्जाम्पल के तौर पे क्या, जैसे कि एक नोट ले लीजिए आप, दस रुपये का ले लो, पाँच का ले लो। वो मेरे बेटे ने मुझे बोला कि मम्मी ये दस रुपये का नोट है, ये चलेगा नहीं। उसके ऊपर मुझे एक बात याद आ गई, तो मैंने कहा क्यों नहीं चलेगा, क्योंकि ये थोड़ा सा टूटा फूटा है, मुड़ा तुड़ा है, क्योंकि वो उसकी हालत थोड़ी सी बिगड़ गई थी, छोटे बच्चे ने उसको कुचर पुचर कर दिया था, तोड़ मोड़ के नोट को रख दिया। अब उस पर थोड़ा सा सीधा कर लो, प्रेस मार दो या हाथ से सीधा कर लो, वो चल जाएगा, दस रुपये में ही चलेगा। तो उस नोट की कीमत कम नहीं होती। ऐसे ही आप लोग हैं, आपकी कीमत कम नहीं हुई है, क्योंकि आपकी सच्चाई आपके साथ है, आपकी पवित्रता अंदर वाली, जो अंदर वाली पवित्रता है वो आपके साथ है। तो आपकी कीमत किसी के गाली देने से, किसी को बार-बार गिराने से, किसी को नीचा दिखाने से आपकी कीमत कम नहीं हो सकती। ठीक उसी तरह से आप अपनी रिस्पेक्ट खुद कीजिए, ठीक है ना। और अगर मैं इस इंसान की बात करूँ तो ये इंसान अपनी उस जगह पे पहुँच गया है कि ये बहुत पावरफुल समझ रहा है अपने आप को, ठीक है। बड़ा नाम फेम है इस इंसान का, वो तो है ही, कहीं ना कहीं लोगों से सा, साथ ये कहीं ना कहीं जुड़ा हुआ है, बहुत लोग इसके नीचे काम करते हैं, ठीक है ना, काम भी देता है ये लोगों को, इस तरह की एनर्जी दिखाई दे रही है कुछ। और ये इंसान आपके बारे में क्या सोचता है? इस इंसान ने आपके प्यार का जो कप था जो आपने भरा था अपने प्यार से, वो कप जो है ये इंसान खाली कर चुका है। उस कप की इसको कीमत तब पता नहीं चली जो कि अब पता चल रही है। ये इंसान जो है आपके साथ रहते हुए भी ये इंसान आपके साथ नहीं है, इस वक्त की एनर्जी ये दिखाई दे रही है। आप इससे बहुत आगे हैं, ये आपसे आगे जाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन स्पिरिचुअलिटी पे ये पीछे है इंसान। और आप दोनों के बीच का जो बैलेंस है, जो बिगड़ गया था, वो आ चुका है बीच में। बैलेंस आ चुका है आप लोगों के बीच में। आपको शायद आप उस जगह पे हैं, सभी नहीं है, उस जगह पे हैं कि इस इंसान से आपको फ़र्क नहीं पड़ता अब उतना, लेकिन जितना आपको फ़र्क नहीं पड़ता उससे कई ज़्यादा इस इंसान को फ़र्क पड़ रहा है। मुझे यहाँ पे वाइब्रेशन की एक एनर्जी सुनाई दी है, है ना, मोबाइल की, तो यानी कि इस पे फ़र्क पड़ रहा है इस बात का कि आप इस पे ध्यान नहीं दे रहे हो, आप आगे निकल गए हो और ये इंसान बहुत ज़्यादा सोच रहा है अभी ये क्या करे, ना ही तो ये भगवान का नाम लेने के लायक है, क्योंकि इसने अपनी ज़िंदगी में इतनी उधेड़ बुन इकट्ठी कर ली है, इतना मक्कड़ जाल में ये फंस गया है कि अभी अकेले रहना भी नहीं चाहता, अकेले इससे रहा भी नहीं जाता, इसको एडिक्शन हो गया, कोई ना कोई चाहिए साथ में। और ये इंसान इसलिए भगवान का नाम भी नहीं ले सकता, पेड़ पौधों के साथ ये जुड़ता है, वहाँ पे भी इसे वो नोच नोच के खाते हैं पेड़ पौधे, है ना, पेड़ पौधों की अपनी भाषा होती है। आप देखते हैं जब आप पेड़ पौधों में जाते हैं तो आपको कितनी हीलिंग मिलती है वहाँ से जब जाते हैं आप, ठीक है, ठीक उसी तरह से जैसे आपको हीलिंग मिलती है, ठीक उसी तरह से इसको वहाँ से वो इसको ताने देते हैं, हर एक पत्तियाँ, हर एक पौधे, मिट्टी सब इससे बातें करती हैं और ये हर्मिट मोड में चला जाता है उस वक्त, क्योंकि यहाँ पे मुझे हर्मिट का कार्ड मिला है और आसपास इसके पेड़ हैं जो कि बहुत दूर है ये पेड़ों से, ठीक है। और दूसरा यहाँ पे टेम्पल्स का कार्ड है जिसमें मंदिर में भगवान खड़े हुए हैं, तो वो एंजल वाला डेक नहीं है ये जिसमें एंजल पांच शरबत मिला रही होती है, ये नॉस्ट्राडामस टैरो डेक है। इसमें एक पंडित खड़ा हुआ है जिसने आप दोनों को इकट्ठा करा हुआ है, कस्में दिलाई हुई हैं पिछले जन्मों में। तो ये पिछले जन्मों की बात हो सकती है क्योंकि टैरो कार्ड ऐसा बता रहे हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ये भी है कि ये जो चूज़ किया था इस धरती पे आने से पहले, मजिशियन कार्ड चूज़ किया था इस धरती पे आने से पहले कि ये दुख दर्द झेलने पड़ेंगे और अपने अंदर का जो इनर चाइल्ड है उसको सुनना पड़ेगा। जब आप उसके अंदर की बात सुनने लग जाएंगे तब आप एक मास्टर बन जाएंगे। तो ये इंसान जो है अब तक सुन नहीं रहा था अपने मन की, जैसा कि मैंने कहा इसको सब चिल्लाते हैं, सब इसको आवाज़ें देते हैं, ट्विन फ्लेम जर्नी के बारे में इसको बोल चीख चीख के जो है कहते हैं कि वो एक डिवाइन फेमिनाइन है, एक स्पिरिचुअल रिश्ता है, लेकिन उसको ये इग्नोर करता है, उसको सुनता नहीं है।
और ये मजिशियन इसको बहुत सारी इंट्यूशन होती हैं, बहुत सारी चीज़ें इससे ये सिखाती हैं, लेकिन ये इंसान नहीं सुनता और ये इंसान भागता है इस यूनियन से, आपसे भागता है और ये इंसान दुखी रहता है। दूसरा कर्म इसको कहते हैं, इसका जो कर्म है वो इसको कहता है, व्हील ऑफ फॉर्च्यून आया है। कर्म कहता है इसको कि तू दुखियों की मदद कर, तू पक्षियों की मदद कर, तू जानवरों की मदद कर। कई बार ना इसको लगता है ये सब कुछ कि भाई इसको मदद करनी चाहिए उन लोगों की जो बेसहारा हैं, लाचार हैं, और ये ऐसा करना सोचता है, लेकिन इसको कहीं ना कहीं ये आपको बहुत खुश देखता है, ये आपको ऐसा काम करते हुए देखता है कि आप भगवान के नाम का काम कर रहे हैं, जैसे कि आप मदद कर रहे हैं जानवरों की, दुखियों की, जो बेजुबान हैं, जो कुछ कर नहीं सकते हैं, है ना। ये ये जानवर ही आ गए इनमें ना, बिल्ली, चूहे, कुत्ते, ये सब ये भगवान के ही तो बनाए हुए हैं सब। और भगवान ने इंसान इसलिए बनाया था कि इंसान अपने लिए दो रोटी बनाए, क्योंकि हाथ पैर लगा के भेजे हुए हैं, बुद्धि दी हुई है भगवान ने इंसान को, जो किसी को नहीं दी हुई। तो वो बुद्धि से भगवान ने आपको दी थी कि आप दूसरों की, अपने लिए दो रोटी बनाएँ तो एक रोटी जानवर को भी दे दें, है ना। कितनी अच्छी बात है। अगर आप ये बात अपने अंदर अपना लेंगे ना, तो मेरे दिल की बात है, मैं एक डिवाइन फेमिनाइन हूँ, मैंने आज तक जो भी बोला है सच बोला है, तो आपके जीवन में कभी कमी नहीं रहेगी अगर आप ऐसा करते हैं। एक रोटी अपने लिए बना रहे हैं तो आधी रोटी दूसरे के लिए भी दे दो आप। देखो आपके आसपास कोई कुत्ता भूखा तो नहीं है, कोई जानवर पानी से प्यासा तो नहीं है, उसको पिला दो, कुछ नहीं जाएगा। ठीक है, प्यार तो एक अलग बात होगी, मैं आप लोगों की रीडिंग करती हूँ क्योंकि आप हील हो जाएं, लेकिन जो बात मेरे अंदर से निकली है आप लोगों के लिए, आप कहोगे कि दीदी आपने जो काम बताया मुझे बड़ी शांति मिली है वो करके। ऐसा अपना लो, अपने जीवन का एक नियम बना लो। मैं भी करती हूँ, आप भी कर लिया करो, ठीक है। तो ये इंसान कहीं ना कहीं आपको देख रहा है कि आप बहुत खुश हैं, और ये इंसान अपना जो चेहरा है वो बाहर दिखा नहीं सकता, एक लटका हुआ चेहरा है। इंसान या आपकी गर्लफ्रेंड भी है, अगर आप अपनी डिवाइन फेमिनाइन के लिए देख रहे हैं तो वो ऐसा फील कर सकती है कि आप खुश हैं। अगर आप फीमेल हैं तो आपके divine masculine ऐसा फील कर सकते हैं कि आप खुश हैं। यानी कि कोई भी इस रीडिंग को देख रहा है, उसका पार्टनर बहुत दुखी है आपको खुशी देख के, क्योंकि आप उसके बगैर खुश रहना सीख रहे हैं, ऐसा उस पर बर्दाश्त नहीं हो रहा है।
आप अपनी ज़िंदगी का मतलब समझ चुके हैं, ऐसे आपके पार्टनर को बर्दाश्त नहीं हो रहा है, क्योंकि वो अभी भी गंदगी में धंसा हुआ है और आप जो है निकल चुके हैं। मुझे बड़ी खुशी हो रही है ये रीडिंग करते हुए। ऐसे पॉजिटिव मैसेज मुझे कभी नहीं मिले। एक डिवाइन फेमिनाइन मेरे पास आई, उन्होंने बोला कि दीदी मुझे इनर वर्क आपके साथ करना है, उसमें क्या किया जाता है? इनर वर्क में आपको मेरी बात ही माननी पड़ेगी, अगर आप ऐसे करते हैं तो आप अपने जीवन में आगे निकल जाएंगे। उसमें दो तीन साल का समय लग सकता है। वो कह रही दीदी फ़ीस क्या होगी आपकी? तो मेरी फ़ीस तो बहुत ज़्यादा फ़ीस है, लेकिन अगर आप खुश रहने लग जाएं और एक छोटी सी फ़ीस दे के, बिल्कुल छोटी सी हफ्ते की अगर आप रखते हैं, उसमें अब तीन चार साल आपको लगने वाले हैं। ये प्रोसेस चलता ही रहेगा, चलता ही रहेगा, उसमें बहुत से लोग आएंगे, बहुत सारे, लेकिन आपका मतलब यही है सिर्फ इसको छोड़ के आगे बढ़ना। तो आप कर सकते हैं ये काम। ये डिवाइन फेमिनाइन अगर सुन रही होंगी जो मेरे पास पर्सनल आई थी, वो कह रही थी दीदी मुझे divine masculine से कुछ नहीं लेना, मुझे अब खुद के जीवन में खुश रहना है। तो बस यही आप लोगों को सबको करना है। वो तो पर्सनल आई थी, लेकिन मैं आपको कह रही हूँ आपको सबको यही करना है, खुश रहना है। आप सोचेंगे कई बार आपके दिल में ये बात भी आती है कि दुनिया बड़े ऐसे रह रही है, वो रोमांस कर रही है, ये कर रही है, वो कर रही है, मैं क्यों नहीं कर रही हूँ? तो भाई वो एक छोटी सोच है जो वो हो रही कर रहे हैं। एक बार जुड़ के तो देखो अपने अंदर, भगवान पल पल पे जो है दिखाई देने लग जाता है, कण कण में दिखाई देने लग जाता है। ठीक है, जिस टाइम आप आँख हल्की सी भी बंद करने बैठते हो, आपको वो तस्वीरें दिखाई देती हैं जो आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। ऐसी तस्वीरें जो एक पेंटिंग्स बनाते हैं ना, उनकी भी हम जो है जितने भी गुण लिखें वो कम हैं, जो पेंटिंग बनाते हैं भगवान की। ठीक है, लेकिन वो पेंटिंग से भी अलग होती है जो आपको अंदर की आंखों से दिखती है। मैं कुछ जो बोल रही हूँ बड़े दिल से बोल रही हूँ, आप बड़ी गहराई की बातें हैं, उनको ही समझ आएंगी जो इस बात पे चल रहे हैं, जो स्पिरिचुअलिटी पे भरोसा करते हैं। मैं फिर आऊँगी एक नई रीडिंग के साथ, तब तक के लिए आप ये वीडियो देखिए, डिवाइन फेमिनाइन के साथ शेयर कीजिए। और रीडिंग लेना चाहते हैं, रीडिंग फ्री नहीं है, eight five seven zero eight seven triple four nine पे आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, रीडिंग के चार्ज जान सकते हैं। मैं फिर आऊँगी एक नई रीडिंग के साथ, तब तक के लिए नमस्ते।